नमस्कार स्टूडेंट, आज के जो मैं वीडियो में लेकर के आया हूँ वो मैं Crystal के बारे में लेकर के आया हूँ कि हमारे पास एक मोबाइल फ़ोन के अंदर कंपोनेंट लगा होता है Crystal, और Crystal का अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा उपयोग है। अगर इसके ख़राब होने से मोबाइल फ़ोन में बहुत सारी हमारी ऐसी ऐसी टेक्निकली प्रॉब्लम आती हैं कि फ़ोन में नेटवर्क नहीं आते, फ़ोन डेड हो जाते हैं, या और भी हमारे मोबाइल फ़ोन में इससे संबंधित प्रॉब्लम आती हैं। तो सबसे पहली बात मैं आपको Crystal को, ये Motherboard जो है, Motherboard में Crystal को हाईलाइट करके दिखाता हूँ, Crystal हमको दिखाई कैसे देता है। ये जितने भी सारे जो एक एक करके हम लोग दोस्तों एक एक करके जो भी मोबाइल फ़ोन के अंदर जो कंपोनेंट लगे हैं, छोटे बड़े लाल पीले हरे नीले कलर के जितने भी सारे कंपोनेंट लगे हैं, तो हम लोग एक एक करके सारे कंपोनेंट के बारे में सीख रहे हैं कि ये सारे कंपोनेंट क्या काम करते हैं। तो दोस्तों मेरा नाम RAGHVENDRA और E-Tech Institute में कानपुर से बात कर रहा हूँ, जहाँ पर आपको मोबाइल फ़ोन है, लैपटॉप है, इस तरीके से टेक्निकली संबंधित आपको कोर्स सिखाया जाता है। यहाँ पर हम लोग मात्र 45 दिन का कोर्स है, 45 दिन के अंदर हम आपको बेसिक लेवल से लेकर के एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग देते हैं। थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल दोनों माध्यम से हम आपको सिखाते हैं, बिल्कुल जीरो लेवल से लेकर के हीरो लेवल तक का कंप्लीट सफर तय करते हैं। <coughs> तो आज हम लोग दो दोस्तों सीखने वाले हैं वो Crystal के बारे में सीखने वाले हैं। Crystal हमारा जो कंपोनेंट लगा होता है वो कैसा दिखता है, उसको बोर्ड में कैसे पहचानते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग सीखने वाले हैं। तो चलिए हम लोग थ्योरेटिकल प्रैक्टिकल दोनों माध्यम को लेकर के चलते हैं ताकि हम आपको अच्छे से समझा सकें, अच्छे से सिखा सकें और आप उन सब चीज़ों को समझने के बाद उनको अच्छी तरीके से काम कर सको। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Crystal के बारे में। Crystal यह एक यह एक इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट है जो सिग्नल जनरेट करता है। यह क्या रहता है? यह एक इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट है जो हमारे मोबाइल फ़ोन में सिग्नल को जनरेट करता है। इसका काम क्या होता है? मोबाइल फ़ोन में सिग्नल को जनरेट करना, मतलब फ्रिक्वेंसी को पैदा करना। तो जो भी हमारे पास मोबाइल फ़ोन होते हैं, सारे मोबाइल फ़ोन में फिलहाल ये कंपोनेंट लगा होता है। इसका काम होता है मोबाइल फ़ोन में सिग्नल को जनरेट करना। अब हम बात करेंगे real shape. Real shape, real shape का मतलब होता है वो दिखाई कैसे देता है, बोर्ड में उसको पहचाना कैसे जाता है।
इसको ब्लैक कलर का भी होता है, इसको हम लोग बोलते हैं आरटीसी। आरटीसी का पूरा नाम होता है रियल टाइम क्लॉक। उसके बाद दूसरा Crystal होता है जो स्टील बॉडी में होता है, उसको हम लोग बोलते हैं ऑसिलेटर, ऑसिलेटर Crystal. तो ये दो तरह के Crystal हमारे मोबाइल फ़ोन में पाए जाते हैं। ये वाला जो Crystal होता है ये मोस्टली तुम्हारा पावर IC के पास में लगा होता है, और ये वाला तुम्हारा नेटवर्क के लिए यूज होता है, सिग्नल से संबंधित इसका काम होता है, नेटवर्क IC के पास में पाया जाता है। तो ये स्टील बॉडी का होता है। कैसा होता है? स्टील बॉडी का होता है। इसका जो यूज होता है ये हमारे मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसका जो डिनोटिंग लेटर जो होता है वो होता है बी। अब बात करेंगे इसकी सिंबल की। इसका इस तरीके से क्या होता है, सिंबल होता है। इसका वर्क होता है जैसा कि मैंने आपको बताया, सिग्नल जनरेट करना, मतलब हमारे मोबाइल फ़ोन जो सिग्नल को क्या काम करता है, जनरेट करता है। अब हम बात करेंगे टेस्टिंग की। Crystal की हमारे साधारण मल्टीमीटर से कोई टेस्टिंग नहीं करी जा सकती, या आप ऐसा कह सकते हैं कि Crystal को हम लोग जनरली चेक नहीं कर सकते। तो जब टेस्टिंग की बात आती है तो Crystal हमारा जो मल्टीमीटर आता है, इस मल्टीमीटर के माध्यम से हम लोग Crystal को चेक नहीं कर सकते। तो इसको चेक करने के लिए हमारा एक सीआरओ आता है, उसके माध्यम से या उसके जो पल्स से चेक करना है वो हम लोग इसके माध्यम से हम लोग चेक कर सकते हैं। तो मल्टीमीटर की बात आती है तो मल्टीमीटर के लिए हम लोग Crystal को नहीं चेक करते हैं, बस Crystal हमारा उसको चेंज कर देते हैं, सीधे उसको रिसोल्ड कर देते हैं, जिससे हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। जहाँ पर चेंज करने की बात आती है तो हम लोग उसको चेंज कर सकते हैं, लेकिन टेस्टिंग की जहाँ पर बात आती है तो हम लोग टेस्टिंग नहीं कर सकते। तो ये दोस्तों मैंने आपको Crystal के बारे में बताया कि हमारा जो Crystal होता है, हमारे पास मोबाइल फ़ोन आते हैं उसमें कैसा दिखता है। तो Crystal एक इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट है जो सिग्नल को जनरेट करता है। रियल से भी ब्लैक कलर का आरटीसी होता है, पावर IC के पास में लगा होता है, स्टील बॉडी में होता है उसे ऑसिलेटर बोलते हैं, नेटवर्क के लिए लगा होता है, और ये डिनोटिंग लेटर बी होता है और इसका सिंबल ये होता है। इसका काम होता है सिग्नल को जनरेट करना। तो दोस्तों मैंने आज की वीडियो में आपको Crystal के बारे में आपको समझाया है। अब मैं आपको एक बार बोर्ड में भी दिखाता हूँ, पीसीबी में इसको व्यू कराता हूँ कि पीसीबी में कैसे दिखाई देता है। आप Crystal को पीसीबी में कैसे पहचानेंगे। जैसे मेरे पास बोर्ड है, इस बोर्ड में अगर आप गौर से देखेंगे, ये आपका जो लगा हुआ है ये आपका Crystal है।
ये क्या कौन सा कंपोनेंट लगा हुआ है? Crystal लगा हुआ है। और मैं आपको दूसरा बोर्ड है, दूसरे बोर्ड में आपको व्यू करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये जैसे आप बोर्ड में देखेंगे, ये हमारा जो लगा हुआ है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Crystal बोलते हैं। इस तरीके से Crystal दिखा होता है। Crystal मोबाइल फ़ोन में बहुत कम मात्रा में लगा होता है, एक दो करके लगे होते हैं, ज़्यादा Crystal मोबाइल फ़ोन में नहीं पाए जाते। हम लोग तो हम लोग Crystal के बारे में यहाँ पर सर्च करते हैं, Crystal इन मोबाइल, मतलब हमारा जो Crystal जो कंपोनेंट होता है वो मोबाइल फ़ोन में कैसा दिखता है। देखिए, <laughs> अगर आप Crystal की बात करेंगे, मोबाइल फ़ोन में शो करेंगे तो आप देखेंगे इस तरीके का दिखता है। मैंने आपको बताया इसमें चार पिनें होती हैं साइड में से, ये आपका लगा हुआ है। इसके ख़राब होने से मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है। इसमें लिखा भी होता है जैसे 26 मेगा आर्ट सिलिकॉन Crystal. इसके ख़राब होने से हमारे मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है कि फ़ोन में टावर नहीं आते, नेटवर्क संबंधित ऐसी प्रॉब्लम आती है। सैमसंग के जो छोटे मोबाइल फ़ोन आते हैं उनमें तो बहुत ऐसी प्रॉब्लम आती है, खाली आप Crystal को निकाल के लगा दीजिए, आपके मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम क्या हो जाती है, सॉल्व हो जाती है। ये जितने भी छोटे छोटे लगे हुए थे ये सारे Crystal हैं। ये ब्लैक कलर के भी ऐसे पाए जाते हैं, सिलेंडर जैसे लगे होते हैं, पहले के मोबाइल फ़ोन में लगे होते थे। ये पावर IC के पास में लगे होते थे। इसके ख़राब होने से हमारा मोबाइल फ़ोन डेड भी हो जाता था। कई बार ऐसा होता था कि जब मोबाइल फ़ोन को लोग पटक देते थे तो पटक देते थे, डैमेज कर देते थे, तोड़ देते थे, उस कंडीशन पर हमारा Crystal क्या हो जाता था, ख़राब हो जाता था। Crystal हमारा जब ख़राब हो जाता था तो मोबाइल फ़ोन हमारा क्या हो जाता था, डेड हो जाता था, हमारे मोबाइल फ़ोन काम नहीं करता था। तो हम लोग क्या करते थे, Crystal को रिसोल्ड करते थे, उतार करके दोबारा लगा देते थे, फ़ोन चल जाता था। यह सेट हमारा पानी में चला गया है तो पानी में जाने के बाद Crystal के आसपास मॉइस्चर जमा हो जाता है, जिस कारण से हमारा मोबाइल फ़ोन ऑन नहीं हो पाता। क्योंकि Crystal का काम होता है मोबाइल फ़ोन में पल्स जनरेट करना, सिग्नल जनरेट करना। जब पल्स जनरेट होगा, सिग्नल जनरेट होगा, तभी हमारा सीपीयू है चालू होता है, पावर IC हमारा ऑन होती है।
जैसे अगर आप देखेंगे, सोचने वाली बात आती है कि आपके पास कोई भी मोबाइल फ़ोन होता है, मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ होता है, लेकिन जब आप पावर ऑन करते हो तो पावर ऑन करते ही आपका मोबाइल फ़ोन चालू हो जाता है। लेकिन मोबाइल फ़ोन चालू हो जाता है तो ऐसा क्या चीज़ होता है कि चालू हो जाता है? तो उसके अंदर एक पल्स सिग्नल जनरेट होते हैं, जिससे पल्स सिग्नल जनरेट करते ही हमारी IC पूरी एक्टिव हो जाती है और एक्टिव होते ही मोबाइल फ़ोन ग्राफिक्स आ जाता है। तो इसके ख़राब होने से आपके मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क संबंधित है, सिग्नल संबंधित है, डेट संबंधित है, ऐसे बहुत सारी प्रॉब्लम आती हैं। ख़राब हो जाएगा तो हम लोग इसको एक बार रिसोल्ड करते हैं, मतलब निकालते हैं, निकाल करके दोबारा लगाते हैं, फिर भी नहीं सही होता तो चेंज कर देते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में जो मैंने आपको बताया है वो Crystal के बारे में बताया कि Crystal हमारा जो कंपोनेंट लगा होता है वो मोबाइल फ़ोन में कैसा दिखता है और उसको कैसे पहचानते हैं और उसका मोबाइल फ़ोन में उपयोग क्या होता है, मोबाइल फ़ोन में उसका यूज क्या होता है। तो दोस्तों ये वीडियो जो हम आपको वन बाई वन करके जितने भी मोबाइल फ़ोन के अंदर हार्डवेयर से संबंधित जो प्रॉब्लम आती है उनको कैसे रिपेयर किया जाएगा उसका हम आपको वन बाई वन बाई करके आपको वीडियो देते हैं, ताकि आप वीडियो के माध्यम से काफ़ी चीज़ों को समझ सकें, सीख सकें और तरीका देख सकें कि मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग को सीखना कितना आसान है, कि इस कोर्स को कितना आसान तरीके से सीखा जा सकता है। तो सर ये बहुत छोटा सा कोर्स है, इस तीन महीने का समथिंग कोर्स होता है, तीन महीने में आप सीख सकते हैं। और जो ऐसे बच्चे हैं जो दूर के बच्चे सीखने के लिए हमारे पास आते हैं, तो अगर वो फुल डे का समय देते हैं तो मात्र 45 दिन के अंदर पूरे कोर्स को कंप्लीट कर लेते हैं और बिल्कुल बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की ट्रेनिंग पूरी हो जाती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कि हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर जो कंपोनेंट लगे होते हैं उनको हम लोग कैसे चेक करते हैं या उसको चेक करने का तरीका क्या है। तो आज की वीडियो दोस्तों आपको कैसे समझ में आई, कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत, कोई समस्या है तो आप हमको मैसेज कर सकते हैं, या किसी भी चीज़ से संबंधित प्रॉब्लम आती है तो भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। और अगर आप मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग संबंधित अगर कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो भी आप संपर्क कर सकते हैं। और अगर ट्रेनिंग लेना ना लेना एक अलग की बात है, लेकिन अगर आप कोर्स के बारे में इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो, ये देखना चाहते हो कि कैसे कोर्स होता है, किस तरीके से सर सिखाते हैं, वहाँ पर कैसे क्लासेस चलती हैं, तो आप कभी भी दिन में इंक्वायरी कर सकते हो, वीडियो कॉल के माध्यम से क्लास करते हुए देख सकते हो। या वीडियो को बहुत ऐसे बच्चे होते हैं जो मेरे पास आने से पहले कॉल करते हैं, कहते हैं सर एक काम करता हूँ मैं 10 मिनट 15 मिनट आपको क्लास चलते हुए देखना चाहता हूँ कि सर आप कैसे क्लास कराते हो, कभी भी अपने मन से, ताकि आप देख सको कि वाकई में आप बच्चे सीख रहे हैं कि नहीं सीख रहे हैं, और आप आएंगे तो किस तरीके से सीख करके जाएंगे। इस बात का दोस्त देखो विश्वास रखिएगा, जब आप मेरे पास आएंगे तो बिल्कुल जीरो लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की चीज़ों को सीख करके ही जाएंगे। हम आपको ए से लेकर जेड तक सभी चीज़ों के बारे में आपको सिखा के भेजते हैं। तो वीडियो में बने रहने के लिए thank you दोस्तों। वीडियो को शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।
कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी दिक्कत आती है तो कमेंट में ज़रूर मैसेज करें। और अगर आपका कहीं ना कहीं पॉजिटिव अगर कमेंट आता है तो हमारे भी दिल को बड़ी खुशी होती है कि अगर हम आपको इतना मेहनत करके वीडियो देते हैं तो आपको वीडियो वाकई में असरदार है, आपको समझ में भी आ रही है और आप उनसे कुछ ना कुछ चीज़ों को सीख रहे हैं। ये टेक्निकल चीज़ें हैं, जितना आप सीखेंगे आपको अच्छा भी लगेगा, आगे बढ़ने के अवसर भी है। और ये एक रोजगार परक कोर्स है कि इस कोर्स को सीखने के बाद ये बात सौ परसेंट है कि आप पैसा कमाएंगे ही कमाएंगे। जो मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की आज अपनी दुकान चला रहे हैं, जो person है जो अपनी शॉप को ओपन करके रन कर रहे हैं, अगर वो भी लोग अगर मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कंप्लीट कोर्स सीख लेते हैं तो अपने एक शॉप पे बैठ करके दस आदमी के बराबर काम करेंगे। क्यों काम करेंगे? क्योंकि जब एक इंसान को जब पूरी नॉलेज होती है तो पूरे अच्छी तरीके से काम करता है, और नॉलेज नहीं होती तो सिर्फ भागता रहता है, भागता रहता है, भागता रहता है। अपने मोबाइल फ़ोन को कहीं और जा कर के ठीक कराता है और आधा पैसा उसको देता है, आधा कहीं ना कहीं प्रॉफिट होता है, तो बहुत नुकसान होता है, और समय का भी, वक्त का भी और खुद की सेल्फ रिस्पेक्ट का भी। तो वीडियो कैसी लगी, आपको समझ में आई कि नहीं आई, कमेंट में ज़रूर मैसेज करें। वीडियो को शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू दोस्तों।
Yeah.